Good evening everyone, welcome back to our channel. मेरा नाम अंशुल है। चले देख लेते हैं कल के लिए क्या price action हो सकता है और मार्केट किस डायरेक्शन में मूव कर सकता है। सबसे पहले देख लेते हैं Nifty. आज Nifty में एक मेजर क्रैश देखने को मिला, ऑलमोस्ट 500 प्लस पॉइंट्स का क्रैश देखने को मिला। The main reason behind this is because of mid cap and small cap stocks, जहाँ पे एक पैनिक ट्रिगर हुआ है। अगर हम आज का price action के ऊपर डिस्कस करते हैं, जो हमने कल के दिन डिस्कस किया था कि ये जो कल का रेंज था वो रेंज के अंदर Nifty वॉलेटाइल हो सकता है, तो एक गैप अप ओपनिंग के साथ ये रेंज के हाई के पास खुला था और सीधा एक पैनिक ट्रिगर वहाँ से ही शुरू हुआ। और जब ये इस लो पे आया, जो कल का इंट्राडे लो पे आया, तो वहाँ पे थोड़ा सा वॉलेटिलिटी देखने को मिला, जहाँ पे एक शार्प रिकवरी भी हुआ था। पर कहीं ना कहीं फिर से ये जो 21,320 के पास का जो रेजिस्टेंस था उस लेवल को टेस्ट करके फिर से नीचे के साइड ब्रेकडाउन देके कंटिन्यू किया, जहाँ पे और एक, एक शार्प फॉल सीधा 22,000 तक आया था फ्रॉम 22,300 के आसपास से, राइट। आज पूरा दिन काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल था और काफ़ी ज़्यादा पैनिक था, राइट। अगर हम OI भी देखते हैं तो 22,000 पे स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग देखने को मिल रहा है। अगर हम ऊपर के साइड देखते हैं तो हर एक 100 पॉइंट स्ट्राइक्स या 50 पॉइंट स्ट्राइक्स में भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग देखने को मिल रहा है। तो ये सारे लेवल से एक रेजिस्टेंस की जैसे काम करेंगे। डाउन साइड पे माइनर सपोर्ट्स देखने को मिल रहा है with very less put writing, right. 21,900, 28, 21,800, 21,700। तो अभी जितना पैनिक सिनेरियो चल रहा है तो काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट्स वीक हो गए हैं। अगर हम चार्ट पे वापस आके एनालाइज करते हैं तो ये जो थ्री ओ क्लॉक का स्विंग है और एक इंट्राडे लो है, तो ये रेंज एक वॉलेटाइल रेंज होगा Nifty के लिए। अगर Nifty फ्लैट खुल के इसी लेवल का एक 22,000 राउंड लेवल का एक रेजिस्टेंस लेता हुआ नीचे के साइड आता है इस लेवल को टेस्ट करके, तो डाउन साइड की तरफ ब्रेक हो सकता है। और अगले सपोर्ट्स माइनर सपोर्ट्स 21,800 और 700 है। अगर ये ऊपर के तरफ आता है, फिर से एक बुलिश मोमेंटम आता है Nifty में, तो इमीडिएटली 22,100 एक मेजर रेजिस्टेंस होगा और ऊपर के साइड हर एक लेवल एक रेजिस्टेंस होगा और एक मेजर रेजिस्टेंस जहाँ से एक शार्प फॉल आया था 22,300 के पास, ये जोन एक मेजर रेजिस्टेंस के जैसे काम करेगा। अगर Nifty में गैप अप ओपनिंग आता है और ऊपर के साइड जाने लगता है तो बहुत सारे stop लॉसेस हिट होंगे, एक प्रॉफिट बुकिंग सिनेरियो आ सकता है जहाँ पे Nifty फिर से पूरा जो आज का फॉल है वो रिकवर कर सकता है। अगर सीधा सेल ऑफ आता है और, अ, नीचे के साइड आता है गैप क्लोज करने, तो न्यू सेलर्स ऐड होंगे जो आज के दिन मिस किए, आज का ट्रेंड मिस किए, और फिर से डाउन ट्रेंड में कंटिन्यू हो सकता है Nifty, जहाँ पे एक माइनर सपोर्ट एक गैप होगा या फिर ये जो 21,900 का जो लो मारा है Nifty ने आज के दिन, ये लेवल होगा। अगर Nifty में डायरेक्टली एक गैप डाउन ओपनिंग आता है और ये कंटिन्यू करता है नीचे की तरफ, तो फिर से और एक पैनिक ट्रिगर हो सकता है और एक फॉल आ सकता है Nifty के लिए until it takes the next major support somewhere around 21,500, जो एक मेजर सपोर्ट रहा है Nifty के लिए। अगर Nifty में गैप डाउन खुल के फिर से ऊपर के साइड जाता है तो एक रेजिस्टेंस की तरह एक गैप एक्ट करेगा और फिर से एक रिवर्सल देखने को मिल सकता है। अगर हम Bank Nifty की तरफ देखते हैं तो Bank Nifty इतना बेरिश नहीं था जितना Nifty था, जहाँ पे Bank Nifty भी एक फ्लैट ओपनिंग देके नीचे के साइड ब्रेकडाउन दिया, पर कहीं ना कहीं जो कल का इंट्राडे लो था उसी के पास आके एक सपोर्ट लेके क्लोजिंग दिया है। अगर हम Bank Nifty के OI देखते हैं तो आज का एक्सपायरी जो था वो 47,000 पे आके क्लोजिंग दिया है, जहाँ पे कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स मैक्सिमम है। अगर हम डायरेक्टली नेक्स्ट वीक पे शिफ्ट करते हैं तो सिमिलर केस है, 47,000 पे स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग है, हाईएस्ट पुट राइटिंग है, और पर अगर हम देखते हैं तो कॉल राइटिंग भी हाईएस्ट है, तो एक इंडिसिसिव सिचुएशन जैसे देखने को मिल रहा है। अगर इस लेवल के बाहर निकलता है तो ऊपर के साइड 47,500, 48,000 अगले रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है with good amount of call writing. Down side पे एक इमीडिएट माइनर सपोर्ट है 46,900 पे, अगर इसके नीचे निकलता है तो 46,500 और 46,000 मेजर सपोर्ट लेवल्स होंगे with good amount of put writing. अगर हम चार्ट पे वापस आते हैं तो ये जो इंट्राडे हाई है और जो लो है, और कल का भी लो था ये लेवल, तो 46,900 से लेके 47,500 एक वॉलेटाइल रेंज होगा Bank Nifty के लिए। अगर Bank Nifty फ्लैट खुल के ऊपर की साइड जाता है तो ये जो हाई है ये एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकता है और Bank Nifty फिर से नीचे के साइड आ सकता है। अगर इस लेवल का ब्रेकआउट भी देता है तो 47,800 एक मेजर रेजिस्टेंस होगा Bank Nifty के लिए। अगर Bank Nifty नीचे के साइड आता है आप या फिर एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकडाउन देता है और न्यू सेलर्स एड ऑन होता है तो इमीडिएटली 46,500 लेवल एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। अगर इसके नीचे भी निकलता है तो 46,000 एक मेजर सपोर्ट लेवल होगा। अगर गैप अप ओपनिंग आता है और ऊपर के साइड जाने लगता है Bank Nifty, इस लेवल के ऊपर स्ट्रॉन्ग बाइंग देखने को मिल सकता है और न्यू बायर्स ऐड होंगे अबव 47,800 और ऊपर के साइड 48,300 लेवल टेस्ट कर सकता है Bank Nifty. अगर सेल ऑफ आता है तो ये गैप एक सपोर्ट की तरह काम करेगा और क्योंकि ये जो 47,000 लेवल है एक राउंड लेवल भी है तो ये यहाँ पे एक सपोर्ट जोन या डिमांड जोन की तरह काम करेगा। अगर गैप डाउन ओपनिंग आता है तो 46,500 लेवल एक सपोर्ट की तरह काम कर सकते हैं और Bank Nifty ऊपर के साइड जाके गैप क्लोज कर सकता है। पर अगर ये ऊपर जाता है तो 47,000 since it's a round level ये सपोर्ट से रेजिस्टेंस में कन्वर्ट होगा, वेयर Bank Nifty एक रेजिस्टेंस लेता हुआ नीचे के साइड आ सकता है। अगर डायरेक्टली एक पैनिक सिनेरियो ट्रिगर होता है Bank Nifty में भी तो 46,500 लेवल और 46,000 सेम लेवल से एक सपोर्ट की तरह काम करेंगे। तो ये होगा हमारा एनालिसिस कल के लिए। Thank you.